नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर आज के मेरे इस वीडियो में। देखो दोस्तों, आपको पता ही है कि इस समय कनाडा और भारत का जो तनाव है वो चरम पर है, चरम पर है साहब, टॉप पर। और आप अच्छी तरह जानते हैं इसके पीछे कारण क्या है, सबको पता है। तो कारण को डिस्कस नहीं करेंगे, हम फोकस करेंगे मार्केट के ऊपर कि बाजार पे इसका क्या असर होगा। जी हां, कनाडा और जो भारत का तनाव चल रहा है, इसका कल भारतीय बाजारों पर, भारतीय शेयर बाजारों पर क्या असर होगा। देखो दोस्तों, मैं आपसे हमेशा कहता रहता हूं, यह बहुत बड़ा विश्व है, समस्याएं चलती रहेंगी, समस्याएं चलती रहेंगी। अभी हाल फिलहाल में आपने रसिया यूक्रेन देखा, फिर अब ये मुद्दा आ गया, ऐसी समस्याएं आती रहेंगी, यानी कि निगेटिव खबरें साथ साथ चलती रहेंगी। बाजार जो चलता है वो अपने हिसाब से चलता है। बाजार को चलाने के लिए चार लोग होते हैं, रिटेल, एफआईआई, प्रो, डीआईएस। इनके बेस पर साहब बाजार जो है वो चलता है। देखो दोस्तों, ऐसा नहीं है कि असर नहीं पड़ेगा, असर पड़ेगा, पक्का पड़ेगा। अब असर क्यों पड़ेगा, आप जानते ही हैं कि जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट होता है, मान लिया अगर कनाडा से हमारे जो तनाव है वो चरम पर है तो कुछ वो पाबंदियां लगाएंगे, कुछ हम पाबंदियां लगाएंगे। इससे क्या होगा, इंपोर्ट एक्सपोर्ट क्या होगा, प्रभावित होगा। जो वहां से चीजें आनी है वो सब महंगी हो जाएंगी, नहीं आ पाएंगी तो क्या होगा, उनके रेट यहाँ बढ़ जाएंगे। जैसे मसूर की दाल वगैरह मैंने आपके लिए व्हाट्सएप और Telegram चैनल पे लगाया है। इन्फ्लेशन बढ़ जाएगी। इन्फ्लेशन जब बढ़ती है ये बहुत ही बुरा असर डालती है भारतीय बाजार। इन्फ्लेशन बढ़ेगी, फिर रेट हाई होने की संभावना हो जाएगी। तो कारण जो है उसका असर पड़ता है, डेफिनेटली पड़ता है। लेकिन जो यहां पर बाजार को चला रहे हैं F I I, D I I, pro, retail, वो एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। महंगाई बढ़ेगी नहीं बढ़ेगी बात की बात है, ठीक है। क्या पता भारत सरकार ने कुछ इंतजाम कर रखा हो, जो जो चीजें कनाडा से आती हैं उनका इंतजाम भारत सरकार ने कर रखा हो, तो महंगाई बढ़ेगी नहीं बढ़ेगी बात की बात है, ठीक है। लेकिन जो बाजार चलता है, मैंने आपको बताया F I, D I, pro और रिटेल के कारण चलता है। पोजीशन देखिए इनकी, आप इनकी पोजीशन देखिए आप, बस क्लियर हो जाएगा सब।
यही तो चलाएँगे बाजार को। बहाने होते हैं सब ये कि ऐसा हो गया, रशिया यूक्रेन में ये ऐसा भयानक मोड़ आ गया है, लड़ाई हो गई, ये हो गया, वो हो गया, फलाना हो गया, कनाडा के साथ भारत के जो तनाव है वो चरम पर हो गए। बाजार को भी पता है, बाजार को भी पता है डिस्काउंटेड है, लेकिन जो यहां पोजिशनल एक पोजीशन खड़ी है, बाजार उन पे चलेगा, बाजार जो है उन पे चलेगा। अब रशिया यूक्रेन के साथ युद्ध हुआ, सबको लग रहा था बाजार जो है पंद्रह हजार आ जाएगा, पंद्रह हजार से भी साहब गिर, गिर जाएगा, नीचे आ जाएगा, और बाजार ने एक हाई बना दिया बीस हजार का। तो बाजार दोस्तों अपने हिसाब से चलता है, हालाँकि फर्क पड़ता है, लेकिन बाजार जो है अपने हिसाब से चलता है। जो पोजीशन यहां खड़ी हुई है उनके आधार पर बाजार में प्रभाव पड़ेगा। अब एफ I साहब मुंह मोड़ने लगे, जाने लगे माल बेच के, फर्क पड़ेगा। फिर कितना भी डी I S buying कर ले रिटेल के साथ, कुछ नहीं होने वाला। बाजार जो है पैसा देखता है बाहर का, कितना पैसा आ रहा है। अब जब यहां से निकल रहा है तो क्या होगा, गिरेगा। तो इस चीज को समझिए। हालाँकि जब भी कोई ऐसी घटनाक्रम होती है तो उसका प्रभाव जरूर पड़ता है, लेकिन वो बहुत शॉर्ट टर्म होता है, फिर बाजार अपनी ही स्थिति में वापस आ जाता है। यहां जो पोजीशन खड़ी हुई है उन पे फोकस करिए। नमस्कार।